आजादी की लड़ई में अंगिनत नाम ऐसे है जो इतियास के पन्नों में आज भी गुमनाम है ऐसा ही एक नाम अमर करांतिकारी यतिंद्रनाथ दास का भी है यतिंद्रनाथ दास अत्वा यतिंद्रनाथ दास जीने यतिंद्रनाथ के नाम से भी जाना जाता है यतिंद्रनात करांतिकारियों के संग्टन इंदुस्तान सोचलिस रिपब्लिकन असोशियेशन के एम शद्य से थे और शहीद भगस सिंग के साथ अंगरेजों के कलाब हर शंगर्ष में सामिल रहते थे कोलकत्ता के एक साधारम बंगाली प्रिवार में 27 अक्टूबर 1904 को जन्में यतिंद्रनात महस 16 साल की उम्र में ही देश की आजादी के आंदोलन में कूद गए थे महात्मा गांधी के अस संयों कांदोलन में यतिंद्रनात ने बढ़ चड़ कर इसा लिया विदेशी कपड़ों की दुकान पर धन्ना देते हुए यतिंद्रनात को गिरपतार कर लिया गया और उन्हें चै महीने की सजा हुई चोरी चोरा की इंसा के बाद महात्मा गांधी ने जब अस संयों कांदोलन वापस ले लिया तो यतिंद्रनात काफी निराश हुए और दोबारा कॉलेज में दाखील हो गए कांधी जी के आज सियों का अंदोलन वापस लेने के बाद उन्होंने एंसा की ठीओरी को छोड़ दिया और करांतिकारियों में शामिल हो गए पारत-माता के लिए कुछ करने का ज़जबा लिये हुए यतिंद्रनात प्रशीद करांतिकारी सानल्यान के संपर्क में आये और करांतिकारियों के संक्टन ऐंदुस्तान शोचलिस रिपब्लिकन असोशियेशन के सदस्ये बन गे 1925 में अंग्रेजों के अंग्रेजों ने यतिंद्रनाथ को दक्षी नेश्वर बंकांड और काकोरी कांड के सिलसने में गिरपतार कर लिया हाला कि सबूत नहीं होने के कारण उन पर मुकदमा तो नहीं चल पाया लेकिन वो नजर्बन कर लिये गए अपने साथ हो रहे बुरे वेपार के विरुद में उन्होंने बूग अड़ताल की जब यतिंद्रनाथ की आलत बिगणने लगी तो अंग्रेज सरकार न डर कर 21 दिन बार उन्हें रिया कर दिया लाहूर सर्डेंत्र केस में यतिंद्रनाथ को भगस सिंग और अन्य करांथी कारियों के साथ पकड़ लिया गया जेल अपसर करांथी कारियों के साथ मार पीट भी किया करते थे करांदीकारी चाते थे कि उन सब को राजनीतिक बंदी मान कर अच्छा बीयव किया जाए जैसा कि सत्याग रहयों के साथ होता है जेल में करांदीकारीयों के साथ अच्छा ब्रताव ना होने के कारण बहगत सिंग ने अनीचित कालिन भूगरताल शुरू कर दी पगज सिंग ने यतिंद्रनाथ से भी भूगरताल में शामिल होने का अनुरोद किया यतिंद्रनाथ ने इस शर्थ पर भूगरताल शुरू की कि जब तक अंग्रेज उनकी मांगे नहीं मानेंगे तब तक वे अन नहीं खाएंगे उन्होंने अंशन शुरू करते हुए कहां था कि या मैं या तो मैं जीतूंगा या मर जाऊंगा यतिंद्रनाथ का यह प्रण शुनकर करांधिकारी सोज में पढ़ गए क्योंकि वे जानते थे कि यतिंद्रनाथ अपने प्रण के पक्के है इस अटल प्रण के साथ यतिंद्रनाथ की क्रांधिकारी भूकरताल शुरू हुए यतिंद्रनाथ के साथ क्रांधिकारी को ओसला बढ़ गया और दूसरे क्रांधिकारी कैदी भी भूकरताल में शामिल हो गए 13 जुलाई 1929 से अंशन शुरू हुआ जेल में करांतिकारियों को बहुत खराब खाना मिलता था लेकिन जेल के अफसर अंशन के बाद से उनके कमरे में बहुत अच्छा खाना रखने लगे करांतिकारी ये चीजे उटा कर फैक देते थे पर यतिंद्रेनात को इस सबसे कोई फर्क नहीं परता था और वो उन खाने पीने की चीजों की और देखते ही नहीं थे जेल के अधिकारियों ने तब उनका जबरन अंशन तुड़वाने की कोशिशे की बंदियों के हाथ पर बांद कर जबरदस्ती नाक में दूद डाला जाता था यतिंद्रेनात के साथ ऐसा किया गया तो दूद उनके फैपड़ों में चला गया फैपड़ों में दूर बर गया था इसके बाबजुद भी यतिंद्रेनात ने दवा खाने से इंकार कर दिया गया अंग्रेजों ने उनकी भूकरताल तूड़वाने की काफी कोशिशे की लेकिन वे सपल नहीं हो सके यतिंद्रनाथ की आलत बिगनने पर बगश्चिंग वा अन्य करांतिकारियों ने भी उन्हें भूकरताल खत्म करने को कहा लेकिन यतिंद्रनाथ अपने प्रन से पीछे नहीं आटे और भूकरताल के 63 दिन 13 सितंबर 1929 को उन्होंने लावर सेंटरल जेल्स में अपने प्रांट त्याग दिये यतिंद्रनास ने दिखा दिया कि देश की आजाती उन्हें अपने प्रानों से भी ज़्यादा प्यारी थी देश ऐसे करांतिकारी वीरों को सश्रत नमन करता है जै इन जै भारत